Hi guys, welcome back to our channel. So अभी अभी आप लोगों ने देखा होगा कि sachin manisha और नेहा controversy में क्या क्या चीज़ें हो रही है। अभी नए क्लेम्स करे जा रहे हैं भाई अलका के तरफ से कि ये सारी की सारी जो चीज़ें हुई थी वो इसलिए हुई थी क्योंकि नेहा जो है प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही थी और आ, मन, सचिन नेहा को ट्रैप कर रहा था सरोगेट मदर बनने के लिए, ठीक है। तो मनीषा प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही थी। मनीषा की एज कितनी है? Twenty four. अभी मैं आप लोगों को पॉइंट टू पॉइंट बात करूंगी। पिछले मैंने दो वीडियोस बना रखे हैं ऑलरेडी इस चैनल पे, मैंने पूरा टेक्निकली समझाया है कि ये सारी चीज़ें ये लोग बिग बॉस के लिए कर रहे हैं, उससे ज़्यादा तो और कुछ भी नहीं है। और मैं मान नहीं सकती कि सचिन और नेहा का कोई भी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा होगा, इस बात में मुझे सच्चाई नहीं लगती। अगर किसी को अभी नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग पुरानी जो दो वीडियोस हैं उसको आप लोग देख सकते हो, तो वो मैटर मैंने वहाँ पे बताया है, ठीक है। अभी मैं surrogacy के ऊपर बात कर रही हूँ तो मैं surrogacy का पूरा आपको टेक्निकल चीज़ें बता देती हूँ। देखो, आ, मैंने मेरी खुद के फैमिली में बहुत देखा है जो टेन टेन ट्वेल्व ईयर्स पंद्रह पंद्रह साल बाद बच्चे पैदा हुए हैं। आपके खुद के भी फैमिली में ऐसा होता होगा कि कितने सारे ऐसे कपल होंगे, एक आध कोई कपल तो होगा ही होगा जिसको दस साल से बारह साल से या बारह साल बाद पैदा हुए हैं बच्चे। तो आप लोगों के घर पे क्या बीवियाँ चेंज हो जाती है इन सब चीज़ों की वजह से? बहुत रेयर केस होता होगा, बहुत ही रेयर, जहाँ पे हस्बैंड के फैमिली वाले एजुकेटेड ना हो या फिर समझदार इतने ना हो, जिनमें पेशेंस नहीं हो। लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो वेट करते हैं। ये कोई रीज़न नहीं होता एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करने का, बहुत रेयर केसेस में होता है, बहुत ही रेयर केसेस में, ठीक है। अभी surrogacy लॉस के बारे में मैं आपको बता दूं, हमारे जो इंडिया के जो लॉ सिस्टम है इसमें surrogacy का bill time to time amend होता रहता है, ठीक है। तो जो रिसेंट अमेंडमेंट है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में जो अमेंडमेंट हुआ था उसके अकॉर्डिंग ये है कि पहले क्या था कि ये चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा होती थी, बाहर के कंट्री से लोग आते थे इंडिया की विलेज जो गांव वाला एरिया है वहाँ पे ये बिज़नेस तौर पे चलाया जाता था कि बहुत सारे कपल्स आते थे आउट ऑफ इंडिया से या इंडिया से जो बहुत रिच होते थे, वो क्या करते थे कि विलेज में जाते थे, वहाँ पे जो औरतें हैं उनका फर्टिलिटी रेट बहुत हाई होता है और उनको पैसों की ज़रूरत होती है, तो वो लोग क्या करते थे अपनी किराए पे कोख देते थे, ठीक है। आपको surrogacy के बारे में नहीं पता तो Thoda research करना, आपको पता चलेगा। सरोगेट मदर उनको बनाया जाता था जो इजीली फर्ट मतलब बच्चा जो है अपने कोख में कैरी कर सके, जो फर्टाइल हो, जो हेल्दी हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती थी। जब गवर्नमेंट ने ये नोटिस किया कि मतलब इससे तो बहुत शोषण होगा, फोर्सफुली किसी भी औरत को surrogacy में घुसाया जाएगा और ह्यूमन ट्रैफिकिंग वगैरह कुछ भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें की वजह से ना surrogacy लॉ में बहुत सारे चेंजेस हुए और surrogacy लेने के लिए आपको बहुत सारे पापड़ बेलने पड़ेंगे और बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ेगी। ये कोई इतना इजी नहीं है। हाँ, मतलब एकता कपूर, करण जौहर और ऐसे बड़े बड़े सेलेब्स हैं जिन्होंने surrogacy के थ्रू अपना बच्चे जो हैं इन्होंने लिए हैं, बट उनकी बात अलग है क्योंकि उन्होंने इंडिया से नहीं किया होगा सरोगेट मदर का अरेंजमेंट या जो भी, उनकी बात अलग है, आप छोड़ दो क्योंकि इंडिया में करप्शन लेवल भी बहुत है, कुछ भी हो सकता है, वो लोग तो कुछ भी कर सकते हैं, पर मैं इन लोगों की बात कर रही हूँ, ठीक है। तो देखो, टेक्निकली मैं आपको समझाऊँ तो surrogacy के लिए आप अप्लाई करते हो, ठीक है, आप ऐसे ही मुंह उठा के किसी को भी सरोगेट नहीं बना सकते, ठीक है। आप सपोज़ मान लो कि मैं हूँ और मेरे हस्बैंड है, मेरे को नहीं बच्चे हो रहे हैं, तो मुझे क्या करना पड़ेगा? अगर मैं किसी को सरोगेट बनाना चाहती हूँ तो मुझे कोर्ट में जाना पड़ेगा। कोर्ट में मुझे अर्ज़ी लगानी पड़ेगी कि मैं सो एंड सो पर्सन को एज अ सरोगेट मदर बनाना चाहती हूँ। तो मैं कोर्ट मांगेगा कि आप प्रूफ दो कि आप बच्चा अपने पेट में नहीं कैरी कर सकते, आप प्रेग्नेंट नहीं हो सकते, आप उसका प्रूफ दो। तो मैं अपने सर्टिफिकेट्स लगाऊंगी कि मेरे कितने आई वी एफ हुए थे जो फेल हो गए, मेरे कितने अबॉर्शन हुए थे जो फेल हो गए, या तो फिर मुझे कोई ऐसा डिजीज़ तो नहीं है जिसके वजह से मैं प्रेग्नेंट नहीं हो सकती, या तो फिर ऐसा कोई रिस्क तो नहीं है कि मुझे थायराइड की प्रॉब्लम या कुछ ऐसा प्रॉब्लम तो नहीं है जिसके वजह से मैं प्रेग्नेंट हो ही नहीं सकती, या तो फिर मेरा यूट्रस नॉर्मल नहीं है, यूट्रस में कुछ इन्फेक्शन है या कुछ समथिंग है जिसके वजह से मैं प्रेग्नेंट एनी how नहीं हो सकती, जिस वजह से मैं इनफर्टाइल हूँ, ठीक है। मेरा या तो मेरे हस्बैंड का, किसी का भी इनफर्टाइल होने का एक सर्टिफिकेट, मेडिकल सर्टिफिकेट बनता है जो गायनाकोलॉजिस्ट आपको बना के देगी आफ्टर चेकअप। वो सर्टिफिकेट आपको अटैच करना पड़ता है और साथ में आप जिसको सरोगेट मदर बनाना चाहते हो, सपोज़ मेरी फ्रेंड है जो मेरे लिए सरोगेट मदर का काम करने वाला चाहती है, तो मैं उसका मेडिकल चीज़ सर्टि जो चेकअप के सारे सर्टिफिकेट वगैरह कि वो फिट है, बच्चा कैरी करने के लिए वो फिट है, हेल्दी है, वो चीज़। और दूसरा उसका कंसेंट, जो एग्रीमेंट मेरा और मेरी दोस्त का बना होगा वो एग्रीमेंट मैं लगाऊंगी। और ये सारी के सारे जो पेपर होंगे ना वो सारे पेपर जाएंगे कोर्ट में। फिर कोर्ट इसको हियर पूरा हियरिंग में सुनेगा, उसके बाद में कोर्ट मोहर लगा देगा, ठीक है तुम surrogacy के लिए पूरी तैयारी कर सकते हो। तो हम जाएंगे आई वी एफ सेंटर में। आई वी एफ सेंटर में जाएंगे तो क्या होगा, मेरा जो एग होगा, अगर मैं हेल्दी हूँ, अगर मतलब कि मेरे को इनफर्टिलिटी है लेकिन मेरा एग क्वालिटी अच्छा है तो मेरा एग लिया जाएगा, ठीक है। किसी किसी केसेस में सरोगेट मदर अपना एग डोनेट कर देती है, ऐसा भी होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और मेल पार्टनर का स्पर्म, या तो अगर मेल पार्टनर इनफर्टाइल है और उसका स्पर्म कोई काम का नहीं है तो स्पर्म डोनेट कहीं फैमिली मेम्बर से करवाया जाएगा, ठीक है। फैमिली मेम्बर का बायोलॉजिकल एक चीज़ होना ज़रूरी है क्योंकि वो एक लव और अफेक्शन बनाएगा, ठीक है। मतलब लोग सोचेंगे, मतलब एक होता है ना ब्लड रिलेशन हो जाना वैसा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। या तो मेल पार्टनर इनफर्टाइल है या तो फीमेल पार्टनर इनफर्टाइल है, बट अगर उनका कुछ भी एग या स्पर्म कुछ भी काम में नहीं आ सकता इधर इधर और और तो वो बाहर से अरेंज हो जाता है, ठीक है। अब वो सारी चीज़ें आई वी एफ सेंटर में जाएगी। आई वी एफ सेंटर में टेस्ट ट्यूब बेबी तो आपने सुना होगा ना, वही चीज़ प्रोसीजर करेंगे। वो एम्ब्रियो बना के उसको यूट्रस में डाल दिया जाएगा। जस्ट जो क्या कहते हैं इम्प्लांट होता है ना, बेबी इम्प्लांटेशन हो जाएगा, फिर जो बंदी है वो प्रेग्नेंट हो जाएगी, फिर वो नौ महीने तक बच्चे को पेट में कैरी करेगी, फिर बच्चा डिलीवर करके वो कपल को दे देगी। ये सारी लीगल फॉर्मेलिटी होती है और उस बच्चे के ऊपर सरोगेट मदर का लीगली कोई भी हक नहीं होता है, ठीक है। और जो आप इन चीज़ों के लिए जो प्रेग्नेंट मदर है, जो सरोगेट मदर है, उसका खर्चा, मेडिकल का खर्चा, उसके खाने पीने का टेक केयर करना, उसका कहीं ट्रैवलिंग का एक्सपेंसेस उठाना, उसके हेल्थ चेकअप का पूरा एक्सपेंसेस उठाना, ये सारी चीज़ें आप उठा सकते हो। लेकिन बच्चा कैरी करने के लिए आप उसे पैसा नहीं दे सकते, वो इलीगल हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है surrogacy लॉ के तहत ये सारी चीज़ें जो है फॉलो करनी पड़ती है। ये कोई हलवा नहीं है कि आप किसी को भी उठा के बना दोगे सरोगेट मदर, ऐसा नहीं होता है। और आ, इंडिया में ऑर्गेनाइज्ड वे में surrogacy बैंड है, ठीक है। यानी कि आप इसका धंधा नहीं बना सकते हो, surrogacy का आप धंधा नहीं बना सकते हो, ये कॉमर्शियली बैंड है यानी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अभी अलका जी कह रही हैं कि जो ये सचिन है वो नेहा को एज अ सरोगेट मदर बनाना चाहता था, इसलिए वो उसे ट्रैप कर रहा था। अच्छा, तो सरोगेट मदर बनाने के लिए भी इसको पूरे ब्रह्मांड में घूम फिर के इसको एक मुंह बोली बहन नेहा ही मिली और कोई नहीं मिला इसे, नेहा ही मिली इसे। सरोगेट मदर तो आपके फैमिली में से कोई कोई भी बन सकता है, आपके फैमिली में से कोई भाभी बन सकती है या कोई बन सकता है, उसमें फिज़िकल रिलेशन थोड़ी होता है। वो तो आपका एग और स्पर्म जो है वो लैब में ले जाके उसको फर्टाइल करके एम्ब्रियो बना के जो सरोगेट मदर है उसके अंदर डाला जाता है, उसमें फिज़िकल रिलेशन थोड़ी होता है। ये सारी चीज़ें बिग बॉस के लिए हो रही है। आप लोग मुझे बाद में जाके thanks बोलोगे कि मैंने आपको ये पहले ही बता दिया था, ठीक है। ये सारे लोग कंट्रोवर्सी कर रहे हैं, जानबूझ के कंट्रोवर्सी कर रहे हैं ताकि गंदी गंदी चीज़ें बोलेंगे तो लोग मतलब इस चीज़ को हवा बनाएंगे और वो लोग देखने के लिए जाएंगे, अरे अभी तो कुछ पोस्ट नहीं किया, अभी तो कुछ पोस्ट नहीं किया। और आप लोग देखोगे, आप लोग ने नोटिस भी किया होगा, चाहे नेहा के साइड से कोई रिलेटिव हो, चाहे नेहा सचिन के साइड से कोई रिलेटिव हो, सबके चैनल ग्रो हुए हैं ये सारी कंट्रोवर्सी के आड़ में, ठीक है। रियलिटी में अगर ये सारी चीज़ें ट्रू होती ना, अगर इन लोगों का चक्कर चल रहा होता ना, तो ये सारी चीज़ें यूट्यूब पे आती ही नहीं। ये तो वही बात हो गई कि तुम चोरी कर रहे हो किसी अपने फ्रेंड के साथ में मिलके, और फिर बाद में तुम अपने यूट्यूब चैनल पे बताते हो अरे मैंने तो कल परसों ना इतने लाखों का चोन जो गोल्ड है वो मैंने चोरी किया है, मैं तो अपना गुनाह एक्सेप्ट कर रहा हूँ, मैं तो कितना महान हूँ, लेकिन जो मेरा दोस्त है ना वो घर पे दुबक के बैठ गया, वो तो अपनी चोरी करने वाला इल्ज़ाम ऊपर बता ही नहीं रहा है, तो वो तो कितना चोर है, है ना, तो लोग उसे गाली देंगे। ये ये चीज़ें की जा रही है, बच्चों वाले खेल किए जा रहे हैं। ये तो वही बात हो गई कि अलका जी जो कह रही थी कि ये सचिन उसको ब्लेम कर रहा था कि तुमने मैसूर में जाने वाली बात क्यों नहीं बताई, मतलब उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ऐसी ऐसी चीज़ें। और मैटर सॉल्व करना था इन लोगों को, तो इनको पूरे दुनिया में अलका ही मिली मैटर सॉल्व करने के लिए। आप इतनी बेकार बात तो कोई अपने फ्रेंड को ही बताएगा ना, अपने पर्सनल फ्रेंड को बताएगा ना, आप बेस्ट फ्रेंड को नहीं बता रहे, आप ऐसे बंदे को बता रहे हो जिसका यूट्यूब चैनल है, ये प्रॉब्लम्स। तो ये ये सारी चीज़ें आपको इलॉजिकल नहीं लगती है क्या? मेरे को तो बहुत इलॉजिकल लगती है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैंने डिस्कस किए हैं पहले दो वीडियोस में, तो आप लोग वो वीडियोस को भी चेक कर सकते हो। चलो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ में, ठीक है, क्योंकि ये टॉपिक अभी बहुत दिमाग खा रहा है सबका। और आप लोग देखना, नेहा थोड़े दिनों में अपने चैनल पर आएगी और वो पूरी देवी बन जाएगी, अपने ऊपर लगे हुए सारे एलिगेशन मिटा देगी, बोलेगी मैंने तो ऐसा कुछ था ही नहीं। और ये सचिन बोलेगा अरे मैं तो इनको फाइनेंशियली हेल्प कर रहा था, इस वजह से मैंने भला करने की वजह से मैंने ये सारी चीज़ें की, और प्लीज़ आप लोग माफ़ कर दीजिए, मैंने तो इनको हेल्प किया। और आप लोग तो जानते हो कि नेहा का खुद का घर नहीं है, है ना, और इतनी कोई रईस ज़्यादा तो है नहीं वो। तो ये सारी की चीज़ सारी चीज़ें ना उसको कुछ ना कुछ है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स होगी, वो चीज़ों में हेल्प करने के लिए ये सारी चीज़ें इंटेंशनली कराई गई है, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।